हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Ravi Aditi classes में। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम कंटिन्यू करेंगे हमारे एसएससी सीरीज़ को, जहां पे हम सेट सिक्स कवर करने वाले हैं। पांच वीडियोस जो हैं इस सीरीज़ के ऑलरेडी चैनल में अपलोडेड हैं, अगर आपने उसको देखा नहीं है जाके ज़रूर देख लीजिएगा, क्योंकि फ्रेंड्स इन वीडियो में मैंने आपके लिए एसएससी से रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस होते हैं, जैसे कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन हो गया या फिर स्टैटिक के क्वेश्चन हो गए, राइट, तो इन सबको मैंने इन वीडियोस में इंक्लूड किया हुआ है और साथ में क्वेश्चन के अलावा आपको यहाँ पे काफ़ी सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स भी देखने को मिलेंगे। तो ये पूरा कंप्लीट यहाँ पे आपके लिए वीडियो होने वाला है एसएससी के लिए। तो फ्रेंड्स आपको ये सीरीज़ कंटिन्यू करना है और अच्छे से पूरे वीडियोज़ को देखना है, क्योंकि फ्रेंड्स मैंने यहाँ पे आपके लिए हर एक क्वेश्चन जो है सेलेक्टेड और मोस्ट इंपॉर्टेंट लिए हुए हैं। तो चलिए आज की वीडियो को स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे टॉप फिफ्टी जी के एम सी क्यूज़ हम कवर करेंगे एसएससी के इस वीडियो में। तो फ्रेंड्स एसएससी की अगर आप कोई भी एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं ना, ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल होगा, चाहे वो MTS हो, सीजीएल हो, क्योंकि सीजीएल का एग्ज़ाम अभी आने वाला है। ये वीडियो आपके लिए सीजीएल के जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाती है। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन यहाँ पे है, the constitutional amendment act gave constitutional status to Panchayati Raj institution. आपको बताना है इनमें से कौन सा ऐसा संवैधानिक संशोधन अधिनियम है जिसने पंचायती राज संस्थाओं को संवैधानिक दर्जा दिया है। तो फ्रेंड्स पंचायती राज इंस्टीट्यूशन को जो कॉन्स्टिट्यूशनल स्टेटस दिया गया है, संवैधानिक दर्जा दिया गया है, ये दिया गया है seventy third constitutional amendment act से। तो ऑप्शन नंबर ए जो है राइट आंसर हो जाएगा। तो ये जो एक्ट है ये नाइनटीन नाइन्टी टू में आया है, ठीक है, seventy third constitutional amendment act nineteen ninety two, इससे जो है कॉन्स्टिट्यूशनल स्टेटस दिया गया है पंचायती राज को। साथ में बात करें पंचायती राज हमारे इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के कौन से शेड्यूल में गिवन है, तो फ्रेंड्स जो शेड्यूल है इलेवेंथ शेड्यूल, ठीक है, हमारे कॉन्स्टिट्यूशन का जो इलेवेंथ शेड्यूल है इसमें पंचायत के बारे में बात किया गया है। अब बात आई है यहाँ पे शेड्यूल्स की, तो टोटल कितने शेड्यूल्स हैं हमारे इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में, टोटल ट्वेल्व हैं, राइट। तो फ्रेंड्स उसको याद रखने का एक छोटा सा ट्रिक है, मैं आपको बता देती हूँ। देखिए, टीयर्स ऑफ ओल्ड पीएम, बस आपको इस तरीके से याद रखना है। अब देखिए टी से क्या आता है, तो union territories, okay, and states, ये आते हैं फर्स्ट शेड्यूल में। यहाँ पे नेक्स्ट बात करेंगे हम सेकंड शेड्यूल की, तो सेकंड शेड्यूल्स में जो एमाउलमेंट्स हैं यानी कि जो सैलरीज हैं उनके बारे में बात किया गया है। ए से आता है एफर्मेशंस, ठीक है, एफर्मेशन और ओथ, जो भी ओथ होती हैं वो थर्ड शेड्यूल में दिया गया है। फोर्थ शेड्यूल में बात की गई है फ्रेंड्स राज्यसभा के सीट एलोकेशंस की, राइट। नेक्स्ट बात करेंगे एस से, तो आता है शेड्यूल्ड एरियाज। ओ से आता है फ्रेंड्स यहाँ पे other tribal areas, other tribal areas. F से हो जाता है फेडरल लिस्ट। नेक्स्ट है ओ, तो ओ से आता है ऑफिशियल लैंग्वेज।
तो आपको ये छोटा सा ट्रिक है जिससे आप काफ़ी इजीली शेड्यूल्स को याद रख सकते हैं। फ्रेंड्स, एल से आता है यहाँ पे लैंड रिफॉर्म्स। एग्जाम में ना डायरेक्टली पूछा जाता है कि कौन से यहाँ पे शेड्यूल में किस चीज़ की बात की गई है। जैसे फॉर एग्जांपल आपसे पूछा जाएगा कि इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के फर्स्ट शेड्यूल में किसकी बात की गई है, तो इसका right answer union territories and states होगा। तो ऐसे क्वेश्चंस डायरेक्टली एग्जाम में आते हैं, ठीक है। तो आपको एक छोटे से ट्रिक से इन सारे जो शेड्यूल्स हैं इनको याद कर लेना है। डी से क्या आता है, देखिए डी से आता है फ्रेंड्स डिफेक्शन, और इसको यहाँ पे ऐड किया गया है टेंथ शेड्यूल में फिफ्टी सेकेंड अमेंडमेंट से। ये पॉइंट यहाँ पे आप याद रखें, फिफ्टी सेकेंड अमेंडमेंट एक्ट से जो है इसको यहाँ पे ऐड किया गया है। पी से आता है फ्रेंड्स यहाँ पे पंचायत, जिसके बारे में अभी हमने बात की। इसको कौन से अमेंडमेंट से एक्ट ऐड किया गया है, सेवेंटी थर्ड अमेंडमेंट एक्ट 1992 से इसे ऐड किया गया है। और एम से आता है फ्रेंड्स म्यूनिसिपैलिटी, ठीक है। तो म्यूनिसिपैलिटी को कौन से यहाँ पे कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट से ऐड किया गया है, इसको सेवेंटी फोर्थ अमेंडमेंट एक्ट से इस ट्वेल्थ शेड्यूल में ऐड किया गया है। तो ये टोटल ट्वेल्व शेड्यूल्स हो गए हमारे इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के। I hope आपको फ्रेंड्स ये सब कुछ क्लियर है। इसके अलावा ऑप्शन में आप देख सकते हैं ऑप्शन नंबर जो सी है सेवेंटी फर्स्ट अमेंडमेंट, ये भी आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स। जो सेवेंटी फर्स्ट अमेंडमेंट एक्ट है 1992 का, इसमें किसकी बात की गई है, तो जो लैंग्वेजेस है, तीन लैंग्वेज हैं, कोंकणी, मणिपुरी और नेपाली। तो इन तीनों लैंग्वेजेस को जो है हमारे इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के एट्थ शेड्यूल में सेवेंटी फर्स्ट अमेंडमेंट एक्ट से ऐड किया गया है। तो ये वाला आप जो अमेंडमेंट है ये भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है, इन दोनों को आप याद रखें। इसके अलावा आप फ्रेंड्स बात आई यहाँ पे पंचायती राज की है ना, तो यहाँ पे देख लीजिए नेशनल पंचायती राज डे कब मनाया जाता है, ये मनाया जाता है हर साल ट्वेंटी फोर्थ अप्रैल को। चलिए अगला क्वेश्चन देखिएगा, urea commonly used as fertiliser is prepared by reaction between ammonia and, तो यहाँ पे जो यूरिया है इसको अमोनिया और किसके रिएक्शन से बनाया जाता है, तो इसको बनाया जाता है फ्रेंड्स अमोनिया और कार्बन डाइऑक्साइड के रिएक्शन से। Right answer option number C हो जाएगा। यहाँ पे आप पिक्चर देख सकते हैं, ये है अमोनिया जो कि कार्बन डाइऑक्साइड के साथ रिएक्ट करके फॉर्म कर रहा है यूरिया एंड वाटर। तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे राइट आंसर है। साथ में फ्रेंड्स यहाँ पे ध्यान रखिए जो यूरिया है इसका केमिकल नेम क्या है, इसका केमिकल नेम है कार्बामाइड, ठीक है। और यूरिया का यूज़ क्या होता है, इसको कहाँ कहाँ पे यूज़ किया जाता है, इसको फर्टिलाइज़र के रूप में यूज़ किया जाता है। इसके अलावा इसको क्रीम्स और ऑइंटमेंट्स में यूज़ किया जाता है। साथ में जो मेलामाइन होता है उसके प्रोडक्शन के लिए भी यूरिया का इस्तेमाल किया जाता है। तो ये सारे कुछ यूजेस हैं यूरिया के जो आप ध्यान रखिएगा, आ सकते हैं एग्जाम में। अगला question, which river is called as sorrow of Bengal, तो किस नदी को बंगाल का शोक कहा जाता है? राइट आंसर यहाँ पे हो जाएगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर ए, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे टिक कर लीजिएगा, दामोदर रिवर। तो दामोदर रिवर को कहा जाता है सॉरो ऑफ बंगाल।
दामोदर रिवर की बात की जाए तो ये कौन कौन से स्टेट में फ्लो करता है? ये झारखंड और वेस्ट बंगाल में फ्लो करता है। और इसको क्यों ऐसे सौरो ऑफ बंगाल कहा जाता है? क्योंकि इसकी वजह से काफ़ी सारे फ्लड्स जो है वेस्ट बंगाल में देखे जाते हैं, इसलिए इसको सौरो ऑफ बंगाल कहा जाता है। देखिए ये पहले बहुत ज़्यादा हुआ करता था, अभी जो है काफ़ी सारे डैम्स वगैरह बना के इसे थोड़ा कम किया गया, रिड्यूस किया गया इन फ्लड्स को। तो ये पॉइंट आप ध्यान रखें। और साथ में दामोदर रिवर के कुछ ट्रिब्यूटरीज़ की बात कर लें हम तो बराकर रिवर, कुनार रिवर, बोकारो, गूला, ये सारे जो हैं ट्रिब्यूटरीज़ हैं दामोदर रिवर के, राइट। चलिए आगे बढ़ेंगे और देखिए कुछ यहाँ पे हम रिवर्स की बात करेंगे फ्रेंड्स। रिवर्स कौन कौन से ये स्टेट्स को टच करते हैं, लेंथ कितनी है, कहाँ से ओरिजिनेट हो रहे हैं, कहाँ पे ये एंड हो रहे हैं। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट ही मैंने यहाँ पे लिए हैं। सबसे पहला देखिए आता है गंगा रिवर। गंगा रिवर कौन कौन से स्टेट में फ्लो करता है? उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश, बिहार, झारखंड और वेस्ट बंगाल। और ये सबसे लंबी नदी है हमारे इंडिया की, जिसका जो लेंथ है ये है two thousand five hundred twenty five kilometre, two five two five, twenty five twenty five, इस तरीके से आप याद रखें। ओरिजिनेट कहाँ पे होती है? ओरिजिनेट होती है गंगोत्री में और ये जाके एंड होती है बे ऑफ बंगाल में। नेक्स्ट यहाँ पे आता है यमुना। फ्रेंड्स यमुना रिवर उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश, उत्तर प्रदेश, हरियाणा और दिल्ली में फ्लो करती है। लेंथ इसका 1376 किलोमीटर है। ये यमुनोत्री में स्टार्ट होती है, बे ऑफ बंगाल में ये कंप्लीट होती है। थर्ड है ब्रह्मपुत्र रिवर। देखिए असम, अरुणाचल और तिब्बत में फ्लो करती है। 2900 किलोमीटर जो है इसकी लेंथ है, टोटल लेंथ है, ठीक है, इंडिया में नहीं है ये, पूरी टोटल लेंथ है इसकी। तो यहाँ पे देखिए ये लेक मानसरोवर से स्टार्ट होती है, बे ऑफ बंगाल में ये जाके एंड होती है। नेक्स्ट है महानदी, छत्तीसगढ़ और उड़ीसा में फ्लो होती है। 858 किलोमीटर इसकी लेंथ है। अमरकंटक प्लेटू में ओरिजिनेशन होता है, बे ऑफ बंगाल में जाके गिरती है। गोदावरी रिवर की बात करिए, वेरी इंपॉर्टेंट एग्जाम में काफ़ी बार रिपीट होता है फ्रेंड्स ये क्वेश्चन। देखिए महाराष्ट्र, तेलंगाना, छत्तीसगढ़, आंध्र प्रदेश और पुदुचेरी में ये फ्लो करती है। 1465 किलोमीटर इसकी लेंथ है। नासिक हिल से ओरिजिनेट होती है, बे ऑफ बंगाल में जाके एंड होती है। इसके बाद यहाँ पे आता है कृष्णा रिवर, महाराष्ट्र, कर्नाटका, तेलंगाना और आंध्र प्रदेश में फ्लो करती है। 1400 किलोमीटर इसकी लेंथ है। महाबलेश्वर में स्टार्ट होती है, बे ऑफ बंगाल में कंप्लीट होती है। अब हम बात करेंगे कुछ ऐसे रिवर्स जो कि वेस्ट फ्लोइंग रिवर्स हैं, नर्मदा और ताप्ती। तो देखिए नर्मदा रिवर ये मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, गुजरात में फ्लो करती है। 1315 किलोमीटर इसकी लेंथ है। अमरकंटक हिल में ओरिजिनेट होती है और अरेबियन सी में ये गिरती है। ताप्ती रिवर की बात करें तो मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, गुजरात में फ्लो करती है। 724 किलोमीटर इसकी लेंथ है। बैतूल से स्टार्ट होती है और अरेबियन सी में जाके गिरती है। तो फ्रेंड्स मैंने यहाँ पे आपको कंप्लीट इन्फॉर्मेशन दे दी है सारे मेजर रिवर्स हमारे इंडिया के अंदर जो भी हैं उनके बारे में। I hope आपको ये पॉइंट सारे क्लियर हैं। और आप देख सकते हैं मैंने आपके लिए जितने भी पॉसिबल क्वेश्चन हो सकते हैं ना, इन सबको एक ही स्लाइड में आपके लिए इंक्लूड करने की कोशिश की है, ठीक है। तो अगर आपको हमारे वीडियो का क्वालिटी और हमारा कंटेंट अच्छा लग रहा है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा फ्रेंड्स, और वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा।
राइट। चलिए स्टार्ट करते हैं और यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे। Which one of the following pair is not matched correctly. आपको बताना है इनमें से कौन सा जो है करेक्ट मैच नहीं है। देखिए यहाँ पे option number A friends right answer हो जाएगा, गिबरलिक एसिड लीफ फॉल। बाकी आप देखिए यहाँ पे साइटोकाइनिन सेल डिवीजन, आप यहाँ बगल में एक पिक्चर देख सकते हैं। आप देखिए ये साइटोकाइनिन है। तो फ्रेंड्स इसके डिटेल में जाने से पहले मैं आपको बता दूं कि ये प्लांट हार्मोन्स हैं, ठीक है। प्लांट में फाइव टाइप्स ऑफ हार्मोन्स होते हैं, कौन कौन से देख लीजिए, auxin, cytokinin, gibberellin, abscisic acid और इथिलीन। तो इनका डिफरेंट डिफरेंट फंक्शंस होता है। यहाँ पे आपको बताना है कौन सा इसमें से करेक्टली मैच है और कौन सा नहीं है, राइट। तो यहाँ पे देखिए, अब मैंने बताया आपको साइटोकाइनिन सेल डिवीज़न, यहाँ पे आप देख सकते हैं साइटोकाइनिन में सेल ग्रोथ, सेल डिवीज़न और सेल डिफ्रेंशिएशन, ये सारे इसकी प्रॉपर्टीज़ होते हैं, तो ये बिल्कुल सही है। अब बात करें आई ए ए, है ना, तो यहाँ पे आप देख रहे हैं इसका काम होता है सेल वॉल इलोंगेशन, ये भी बिल्कुल सही है। और एब्सिसिक एसिड यहाँ पे आप देखिए स्टोमेटल क्लोजर, ठीक है, तो ये स्टोमेटल क्लोजर में यूज़ होता है, तो यहाँ पे ये भी बिल्कुल सही है। बट आप देख रहे हैं गिबरलिक एसिड लीफ फॉल, ये फ्रेंड्स यहाँ पे गलत है क्योंकि ड्रॉपिंग ऑफ लीफ जो है ना ये इथिलीन का काम होता है। तो यहाँ पे देखिए प्लांट हार्मोन्स और उनके क्या क्या ग्रोथ प्रॉपर्टीज़ होते हैं उनके बारे में। पहले बात करिए ऑक्सीन, तो ऑक्सीन से होता है cell growth, cell elongation, promoting the growth of terminal bud and fruit. Cytokinin हमने डिस्कस कर लिया। गिबरलिन देखिएगा, stimulates breakdown of storage food to facilitate germination और स्प्राउटिंग ऑफ लीफ होता है। एब्सिसिक एसिड से डॉर्मेंसी ऑफ एम्ब्रियो होता है। साथ में इथिलीन की बात करें यहाँ पे, सबसे ज़्यादा एग्जाम्स में यही रिपीट होता है फ्रेंड्स। अगर आपसे पूछा जाए कि राइपनिंग ऑफ लीव्स हमारे यहाँ प्लांट्स में कौन से हार्मोन से होता है, तो ये इथिलीन से होता है। राइपनिंग ऑफ फ्रूट कौन से यहाँ पे हार्मोन से होता है, तो ये भी इथिलीन से होता है। इसके अलावा ड्रॉपिंग ऑफ लीफ किस वजह से होता है, ये भी इथिलीन की वजह से होता है, ठीक है। तो ये कुछ प्रॉपर्टीज़ हैं डिफरेंट प्लांट हार्मोन्स की। चलिए आगे बढ़ेंगे और आपका अगला क्वेश्चन यहाँ पे है, Dibrugarh city is located on bank of which river. तो डिब्रूगढ़ शहर किस नदी के तट पर है आपको बताना है। राइट आंसर यहाँ पे हो जाएगा ब्रह्मपुत्र। ब्रह्मपुत्र रिवर के किनारे पे लोकेटेड है डिब्रूगढ़ सिटी। अब बात करें यहाँ पे फ्रेंड्स ब्रह्मपुत्र रिवर की, ये कहाँ पे ओरिजिनेट होता है? इसका ओरिजिनेशन होता है फ्रेंड्स, यहाँ पे मैं लिख देती हूँ आपके लिए, देखिए चेमायुनदुंग, चेमायुनदुंग नियर मानसरोवर लेक, ठीक है, मानसरोवर लेक कहाँ पे? तिब्बत में। तो यहाँ पे चेमायुनदुंग नियर मानसरोवर लेक टिबेट में इसका ओरिजिनेशन होता है। फ्रेंड्स अरुणाचल प्रदेश में, अरुणाचल प्रदेश में ब्रह्मपुत्र को कौन से नाम से जाना जाता है? इसे दिहांग नाम से जाना जाता है। तो ये ब्रह्मपुत्र जो है फ्रेंड्स इंडिया में अरुणाचल प्रदेश से एंटर करता है। और देखिए बांग्लादेश में इसका नाम क्या है? बांग्लादेश में जो ब्रह्मपुत्र रिवर है इसका नाम जमुना है। तो अरुणाचल प्रदेश में दिहांग कहते हैं और बांग्लादेश में इसे जमुना नाम से जाना जाता है। और इसको तिब्बत में भी एक नाम दिया गया, देखिए तिब्बत में इसे सैंगपो नाम से जाना जाता है, सैंगपो, राइट।
और कौन कौन से कंट्री में फ्लो हो रहा है? ये इंडिया में फ्लो हो रहा है, चाइना में फ्लो हो रहा है और बांग्लादेश में फ्लो हो रहा है। इसके मेजर ट्रिब्यूटरीज़ की बात कर लें यहाँ पे, तो major tributaries of Brahmaputra river यहाँ पे है तीस्ता, लोहित और सुबानसिरी, राइट। और जैसा कि आप देख रहे हैं ब्रह्मपुत्र रिवर को फ्रेंड्स बांग्लादेश में जमुना के नाम से जाना जाता है। वहीं बात की जाए गंगा रिवर, तो गंगा रिवर को बांग्लादेश में किस नाम से जाना जाता है? वहाँ पे इसे पद्मा नाम से जाना जाता है। तो I hope आपको यहाँ पे सारे पॉइंट्स मैंने क्लियर कर दिए हैं। दो मेजर जो रिवर्स हैं हमारे इंडिया की, उनके बारे में मैंने आपको कंप्लीट इन्फॉर्मेशन दे दिया है। तो फ्रेंड्स जैसा कि आपने यहाँ पे देखा कि डिब्रूगढ़ सिटी जो है ये ब्रह्मपुत्र नदी के किनारे पे स्थित है। ऐसे कुछ और इंपॉर्टेंट सिटीज़ और कौन से रिवर के बिसाइड ये लोकेटेड हैं उनके बारे में हम यहाँ पे थोड़ा डिस्कस कर लेते हैं। तो सबसे पहले बात करें, देखिए ब्रह्मपुत्र नदी के किनारे जो है गुवाहाटी भी आता है, ठीक है। गुवाहाटी, गुवाहाटी और डिब्रूगढ़ दोनों जो है ब्रह्मपुत्र रिवर के बैंक में है। न्यू दिल्ली कहाँ पे आता है? न्यू दिल्ली, इसका आंसर हो जाएगा नर्मदा, वन मिनट, यमुना, यमुना नदी के किनारे पे स्थित है न्यू दिल्ली। नेक्स्ट बात करेंगे यहाँ पे अहमदाबाद की, ठीक है, अहमदाबाद, तो अहमदाबाद लोकेटेड है साबरमती नदी के किनारे। वडोदरा, वडोदरा स्थित है फ्रेंड्स विश्वामित्र नदी के किनारे। आगे देखिए सूरत, सूरत ताप्ती नदी के किनारे स्थित है। इसके अलावा और बात की जाए नासिक, देखिए नासिक फ्रेंड्स गोदावरी नदी के तट पर स्थित है। एक और इम्पॉर्टेंट जो है फ्रेंड्स ये है मदुरई। देखिए जो मदुरई है ना ये वाईगाई नदी के किनारे पे स्थित है। Next Hyderabad, very very important, exam में पूछा जाता है हैदराबाद कौन से रिवर के बैंक में लोकेटेड है, तो ये मूसी रिवर के बैंक में लोकेटेड है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे मैंने आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट कुछ बताए हैं। आगे आने वाले वीडियोस में हम जो बाकी बच गए हैं उनको भी कवर करेंगे। देखिए अगर यहाँ पे हम पूरा कंप्लीट करते हैं तो ये वीडियो बहुत ज़्यादा लेंदी होगा, तो मैं आपको जो है इस क्वेश्चंस को इंपॉर्टेंस के ऑर्डर में बताऊंगी। जो भी मोस्ट इंपॉर्टेंट होंगे पहले हम डिस्कस करेंगे, फिर आगे आगे आते हम जो है कंप्लीट जो बाकी बच जाएंगे उनको भी कवर कर लेंगे, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला question, what is the major difference between IMF and World Bank. तो यहाँ पे आईएमएफ और वर्ल्ड बैंक के बीच में प्रमुख अंतर क्या है? तो यहाँ पे फ्रेंड्स देखिए जो वर्ल्ड बैंक है ना ये लॉन्ग टर्म लोन्स देता है, बट आईएमएफ नहीं देता है long term loans. But IMF क्या देता है? शॉर्ट टर्म लोन्स देता है। तो ये दोनों कंप्लीट ऑपोजिट हैं। World Bank long long term loans देता है और आईएमएफ शॉर्ट टर्म लोन्स देता है। तो यहाँ पे option number C right answer हो जाएगा, बोथ ए एंड बी। अब क्योंकि बात आई है आईएमएफ और वर्ल्ड बैंक की, इनके बारे में देख लेते हैं थोड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट्स। देखिए वर्ल्ड बैंक, इसको स्टैब्लिश किया गया है जुलाई 1944 में। हेडक्वार्टर वाशिंगटन में है। प्रेसिडेंट अजय बंगा हैं। इसके एमडी सीएफओ कौन है? अंशुला कांत हैं। चीफ इकोनॉमिस्ट कौन है? इंदरमीत गिल।
वहीं बात करें IMF, International Monetary Fund, 27 दिसंबर 1945 को स्टैब्लिश किया गया। वॉशिंगटन डीसी में इसका हेडक्वार्टर है। इसमें टोटल 190 मेंबर्स जो है शामिल हैं और इसकी मैनेजिंग डायरेक्टर कौन है? ये हैं क्रिस्टलिना जॉर्जिवा। तो फ्रेंड्स ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जो एग्जाम में अक्सर पूछे जाते हैं about IMF and World Bank. अगला question, who was the second Muslim president of INC? तो यहाँ पे इंडियन नेशनल कांग्रेस के दूसरे मुस्लिम अध्यक्ष कौन थे? तो इसका राइट आंसर यहाँ पे हो जाएगा friends option number B, Rahmatullah Mohammad Sayani. ये जो थे दूसरे मुस्लिम प्रेसिडेंट थे इंडियन नेशनल कांग्रेस के। वहीं बात की जाए पहले मुस्लिम प्रेसिडेंट कौन थे आईएनसी के, ये थे बदरुद्दीन तैयबजी। तो फर्स्ट मुस्लिम प्रेसिडेंट बदरुद्दीन तैयबजी रहे हैं और रहमतुल्लाह सयानी सेकेंड मुस्लिम प्रेसिडेंट रहे हैं। फ्रेंड्स ये जो है रहमतुल्लाह सयानी ये 1896 में जो है प्रेसिडेंट बने थे आईएनसी के, और बदरुद्दीन तैयबजी जो हैं तो ये 1887 में जो है आईएनसी के प्रेसिडेंट बने थे। वहीं बात की जाए आईएनसी की फॉर्मेशन कब हुई है, तो 1885 में जो है आईएनसी को फॉर्म किया गया था। आगे बढ़ेंगे, अगला question, the Charminar which is said to be built to commemorate the eradication of plague was built by whom. तो फ्रेंड्स चार मीनार पहले तो आपको पता होना चाहिए है कहाँ, तो ये हैदराबाद में लोकेटेड है। तो इसको जो है इरेडिकेशन ऑफ प्लेग है ना, प्लेग को हटाने के लिए जो है इसे उसके याद में जो है इसे बनाया गया था। आपको बताना ये किसके द्वारा कंस्ट्रक्ट किया गया है, तो इसको जो है फ्रेंड्स बनवाया गया था मोहम्मद कुली कुतुब शाह के द्वारा। Right answer option number D है। देखिए Charminar was built by Sultan Mohammad Quli Qutb Shah in nine fifteen ninety one. तो 1591 में जो है ये चार मीनार को बिल्ड किया गया। It is said that it is a square shaped structure with four pillars and intricate carvings was built in the honour of his wife Bhagmati. तो उनकी वाइफ भागमती के ऑनर में जो है चार मीनार को इन्होंने बनवाया था। तो ऑप्शन नंबर डी फ्रेंड्स यहाँ पे जो है राइट आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे, ISRO launched India's first geostationary satellite in 1981 which named. तो यहाँ पे इसरो ने फ्रेंड्स 1981 में जो है अपना पहला, भारत का पहला भूस्थिर उपग्रह लॉन्च किया था। उसका नाम बताना है आपको। तो उसका जो नाम था ये था Apple. Option number A right answer है। देखिए एप्पल, इसका फुल फॉर्म क्या है? The Ariane passenger payload experiment, ये इसका फुल फॉर्म है। Was ISRO's first indigenous experimental communication satellite. It was launched into GTO यानी कि जियो सिंक्रोनस ट्रांसफर ऑर्बिट। आपको ये फुल फॉर्म्स भी याद रखने हैं। By the third development flight of ESA Ariane vehicle from Kourou on June, June 19, 1981। तो फ्रेंड्स जून 1981 में जो है एप्पल, ये एक पहला इंडिया का जियो स्टेशनरी सैटेलाइट है, इसे लॉन्च किया गया था। पिक्चर आप देख सकते हैं, ये इमेज है इसकी। देखिए बात करें अब इसरो की, तो इसरो फ्रेंड्स इसका यहाँ पे फाउंडेशन हुआ है 15 अगस्त 1969 को। चेयरमैन श्रीधर सोमनाथ एस सोमनाथ हैं। हेडक्वार्टर इसका बेंगलुरु कर्नाटका में है। और ये हेडक्वार्टर जो है फ्रेंड्स ये काफ़ी एग्जाम्स में जो है फ्रिक्वेंटली यहाँ पे ये रिपीट होता है, राइट।
चलिए आगे बढ़ेंगे। Article 25 of constitution is related with with which. यहाँ पे संविधान का अनुच्छेद 25 किससे संबंधित है? ये संबंधित है इसमें से right to religious freedom. Option number C right answer है फ्रेंड्स। तो जितने यहाँ पे हमारे पास फंडामेंटल राइट्स है, टोटल फंडामेंटल राइट्स कितने हैं? 6 हैं, ठीक है। कौन कौन से हैं? पहला तो होता है राइट टू इक्वालिटी, मैं आपके लिए यहाँ पे मेंशन कर रही हूँ राइट टू इक्वालिटी, ठीक है। नेक्स्ट आता है right to freedom, right to freedom. Third बात करें right against exploitation, right against exploitation, ये हमारा थर्ड फंडामेंटल राइट है। नेक्स्ट है friends right to freedom of religion, right to freedom of religion. Next है कल्चरल एंड एजुकेशनल राइट्स। और लास्ट यहाँ पे हमारा सिक्स्थ जो फंडामेंटल राइट है ये है right to constitutional remedies, right to constitutional remedies. तो ये जो है यहाँ पे स्टार्ट होता है आर्टिकल 14 से। आर्टिकल 14 से यहाँ पे 32 तक जो है इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में फंडामेंटल राइट्स के बारे में बताया गया है। तो राइट टू इक्वालिटी के अंदर बहुत सारे आते हैं, तो यहाँ पे 14, 15, 14, 15, 16, 17 और 18 जो है इसमें जो है डिफरेंट इक्वालिटीज़ के लॉ को बताया गया है, ठीक है। तो यहाँ पे 14 में इक्वालिटी बिफोर लॉ की बात की गई है। आर्टिकल 15 में friends prohibition of discrimination on the grounds of religion, race, caste की बात की गई है। आर्टिकल 16 बात करता है इक्वालिटी ऑफ अपॉर्चुनिटी के बारे में एम्प्लॉयमेंट में। फिर आर्टिकल 17 जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट है, अबॉलिशन ऑफ अनटचेबिलिटी की बात करता है। और आर्टिकल 18 जो है ये अबॉलिशन ऑफ टाइटल्स की बात करता है। तो इसी तरीके से डिफरेंट आर्टिकल्स जो है इनके अंदर आते हैं। आगे इसके बारे में हम डिटेल में डिस्कस करेंगे। राइट टू फ्रीडम जो है आर्टिकल 19 से लेके आर्टिकल 22 तक ये राइट टू फ्रीडम के अंदर है। आर्टिकल 23 और 24 जो है राइट अगेंस्ट एक्सप्लॉयटेशन में आते हैं। 27 से लेके यहाँ पे 25 से लेके फ्रेंड्स 28 तक ये आते हैं right to freedom of religion के अंदर। और 29 और 30 जो हैं ये आते हैं किसमें, कल्चरल एंड एजुकेशनल राइट्स में। और इसके बाद जो है वो आते हैं right to constitutional remedies में। तो आगे इसके बारे में और भी सारे क्वेश्चंस आएंगे। प्रीवियस सीरीज़ में भी हमने कुछ क्वेश्चंस को यहाँ पे कवर किया है, तो अगर आपने अभी तक वो देखा नहीं है उसको भी ज़रूर देख लीजिएगा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, the committee which selects the Nobel peace prize belongs to which country. तो नोबल शांति पुरस्कार का चयन करने वाली समिति किस देश से संबंधित है? तो जो नोबल पीस प्राइज़ को सेलेक्ट करते हैं ये कमेटी फ्रेंड्स नॉर्वे की होती है। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे राइट आंसर है। देखिए the Nobel peace prize is awarded by a committee of 5 appointed by Storting the Norwegian parliament. तो नॉर्वे का जो पार्लियामेंट है इसे स्टॉर्टिंग के नाम से जाना जाता है। तो यहाँ इनके द्वारा जो है एक 5 मेंबर कमेटी को फॉर्म किया जाता है जो नोबल पीस प्राइज़ को यहाँ पे सेलेक्ट करती है।
आपका अगला question, promotion of international peace and security is mentioned in. तो यहाँ पे अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा को बढ़ावा देने का उल्लेख इनमें से किसमें किया गया है? ये किया गया है फ्रेंड्स इसमें से directive principle of state policy में। देखिए इसके बारे में डिटेल में, article 51 of the constitution which is directive principle of state policy directs the state to promote international peace and security and maintain just and honourable relation with nation. तो यहाँ पे DPSP यानी कि directive principle of state policy article 15 में मेंशन है। ये बताता है कि ये जो स्टेट्स हैं प्रमोट करें इंटरनेशनल पीस को और सिक्योरिटी को, ठीक है। It further directs the state to respect international law and treaty obligations and settle dispute peacefully. और ये ये भी बताता है कि जो भी इंटरनेशनल लॉ है इसकी ये रिस्पेक्ट करें और कोई भी अगर डिस्प्यूट्स हैं उसको पीसफुली जो है ये सेटल कर लें, ठीक है। आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट देखिए, after which of the following wars the foundation of Mughal dynasty took place in India. Question है फ्रेंड्स, निम्नलिखित में से किस युद्ध के बाद भारत में मुगल वंश की नींव पड़ी थी? तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा option number B, first battle of Panipat. तो फर्स्ट बैटल ऑफ पानीपत के बाद जो है मुगल डायनेस्टी जो है इसका फाउंडेशन हुआ था इंडिया के अंदर में। तो ये कब हुआ था? 1526 में हुआ था friends, first battle of Panipat. किसके बीच में? इब्राहिम लोधी और इसके अलावा बाबर, ठीक है, इब्राहिम लोधी और बाबर के बीच में जो है फर्स्ट बैटल ऑफ पानीपत हुआ था। इसके बाद जो है foundation of Mughal dynasty India में हुई है। सेकेंड बैटल ऑफ पानीपत कब हुआ है? सेकेंड बैटल ऑफ पानीपत हुआ है फ्रेंड्स 1556 में और ये हुआ था अकबर और हेमू के बीच में, ठीक है, अकबर हेमू के बीच में हुआ है second battle of Panipat. Next और बात करें यहाँ पे हम और भी कुछ बैटल्स हैं, for example battle of Plassey है, ये कब हुआ है? बैटल ऑफ प्लासी ये हुआ था 1757 में। एक और बैटल है जो कि है battle of Tarain. Battle of Tarain friends हुआ है इलेवन नाइनटीन इलेवन नाइन्टी वन में, ठीक है। फिर सेकेंड बैटल ऑफ तराइन भी हुआ था, ये 1192 में हुआ था। साथ में ऑप्शन में आप देख रहे हैं बैटल ऑफ हल्दी घाटी, ये कब हुआ है? ये 1576 में हुआ है। वही बात करें बैटल ऑफ तालीकोटा, तो फ्रेंड्स ये हुआ है 1565 में, राइट। तो ये आप ईयर्स कुछ याद रखें, एग्जाम में डायरेक्टली भी ईयर्स पूछे जाते हैं। आपका अगला question, the Vijayanagar kingdom was founded by. तो यहाँ पे फ्रेंड्स विजयनगर राज्य के संस्थापक कौन थे? ये थे हरिहर एंड बुक्का। इन दोनों ने मिलकर जो है 1336 में विजयनगर अंपायर की खोज की थी। इसके अलावा फ्रेंड्स ये जो विजयनगर अंपायर था इसके अंदर चार डायनेस्टीज़ थी। कौन कौन सी थी? एक थी संगम, नेक्स्ट थी सलुवा, सलुवा, थर्ड है तुलुवा और फोर्थ है यहाँ पे अराविडू। तो ये सारे डायनेस्टीज़ थी विजयनगर किंगडम के अंदर में। चलिए आगे बढ़ते हैं। Next question, what is the full form of DNA in context of forensic science. तो फॉरेंसिक विज्ञान के संदर्भ में डीएनए का पूर्ण रूप क्या है? फ्रेंड्स साइंस से काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बायोलॉजी से। तो डीएनए का जो फुल फॉर्म होता है ये होता है deoxyribonucleic acid. Right answer है ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे। नेक्स्ट देखिएगा, henry is the unit of. Henry इनमें से किसकी इकाई है? तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कंप्लीट टेबल आपके लिए गिवन है एसआई यूनिट्स की। तो यहाँ पे देखिए ये रहा हेनरी। हेनरी जो है इंडक्टेंस का यूनिट होता है, तो ऑप्शन नंबर डी जो है इसका राइट आंसर है। ध्यान रखिएगा फ्रेंड्स, ये इंडक्टेंस का जो यूनिट है ये हेनरी है। वही बात की जाए फ्रेंड्स एनर्जी की, तो एनर्जी का यूनिट क्या होता है? एनर्जी का यूनिट जूल होता है। टेम्परेचर का यूनिट होता है फ्रेंड्स यहाँ पे केल्विन। इसके अलावा कैपेसिटेंस की बात की जाए तो कैपेसिटेंस का यूनिट होता है फेराड। इस तरीके से और भी काफ़ी सारे हैं, जैसे कि रेजिस्टेंस हो गया, तो रेजिस्टेंस का यूनिट होता है ओम, है ना। नेक्स्ट और देख लीजिए फ्रिक्वेंसी, इसका हर्ट्ज है। फिर आप देख सकते हैं यहाँ पे प्रेशर, इसका पास्कल है। एनर्जी वर्क और हीट का जूल होता है यूनिट। नेक्स्ट यहाँ पे देखिए वॉट किसका यूनिट है, पावर का यूनिट वॉट है। चार्ज का यूनिट कूलम है। इसी तरीके से आप देख सकते हैं कंडक्टेंस का यूनिट क्या होता है, सीमेंस। तो फ्रेंड्स यहाँ पे आपको मैंने कंप्लीट जो टेबल है ये दे दिया है, इसको आप जस्ट एक बार रिवाइज कर लें। अगला question, Pulicat lake is located in which state. तो पुलिकट झील जो है ये किस राज्य में स्थित है? फ्रेंड्स पुलिकट लेक जो है ये लोकेटेड है आंध्र प्रदेश में। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे राइट आंसर है। तो देखिए आंध्र प्रदेश से पुलिकट लेक है, कोलेरू लेक है, ये सारे लेक्स आंध्र प्रदेश के हैं। Pulicat lake is the second largest brackish water lake in India, located in the state of Andhra Pradesh after Chilika lake. तो यहाँ पे जो पुलिकट लेक है ये इंडिया का second largest brackish water lake है। इससे पहले फर्स्ट कौन सा है, फर्स्ट लार्जेस्ट यानी कौन सा है? तो यहाँ पे लार्जेस्ट ब्रैकिश वाटर लेक हमारे इंडिया में है Chilika lake. It extends from extreme south eastern portion of Andhra Pradesh to adjacent portion of Tamil Nadu state. तो ये कहाँ से कहाँ तक एक्सटेंड करता है? South eastern part of Andhra से लेकर के एडजेसेंट पोर्शन ऑफ तमिलनाडु तक जो है ये लेक फैला हुआ है। इसके अलावा यहाँ पे आप काफ़ी सारे लेक्स देख सकते हैं। देखिए वुलार लेक जम्मू कश्मीर में है, सांबर लेक राजस्थान में है, पुलिकट और कोलेरू लेक आंध्र प्रदेश में है। और फ्रेंड्स चिलिका लेक की बात करें तो ये कहाँ पे है? चिलिका लेक उड़ीसा में है, राइट। आगे बढ़ेंगे, देखिए आपका क्वेश्चन है which gas is responsible for green house effect. तो ग्रीन हाउस इफेक्ट के लिए इनमें से कौन सा गैस रिस्पॉन्सिबल है? राइट आंसर हो जाएगा कार्बन डाइऑक्साइड। तो कार्बन डाइऑक्साइड के अलावा और कौन कौन से ग्रीन हाउस गैसेज होते हैं? तो वाटर वेपर, इसके अलावा कार्बन डाइऑक्साइड हमने डिस्कस किया है, मीथेन, Nitrous oxide, ozone, C F Cs, ये सारे ग्रीन हाउस गैसेस हैं। अगला, the term blue revolution is related to which of the following. तो ब्लू रेवोल्यूशन यानी कि नीली क्रांति शब्द निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? तो ब्लू रेवोल्यूशन एसोसिएटेड है फ्रेंड्स फिर यहाँ पे फिश प्रोडक्शन से। Option number C right answer है। एग्रीकल्चर से कौन सा रेवोल्यूशन है एसोसिएटेड? यहाँ पे ग्रीन रेवोल्यूशन। साथ में वाइट रेवोल्यूशन क्या है? वाइट रेवोल्यूशन जो है ये मिल्क प्रोडक्शन की बात करता है। रेड रेवोल्यूशन क्या है? मीट और टोमेटो के प्रोडक्शन की इसने यहाँ पे बात की जाती है। गोल्डन रेवोल्यूशन क्या होता है? यहाँ पे हनी प्रोडक्शन, हॉर्टिकल्चर की बात की जाती है, ठीक है, हॉर्टिकल्चर। नेक्स्ट आता है pink revolution. Pink revolution drugs के लिए है, फार्मास्यूटिकल्स के लिए है। नेक्स्ट और बात की जाए तो ब्राउन रेवोल्यूशन भी होता है। तो ये कलर रेवोल्यूशंस भी आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। ब्राउन रेवोल्यूशन होता है लेदर के लिए, कोका के लिए, ठीक है, कोको। एक और याद रखिए black revolution. Black black revolution किसके लिए है? ये है पेट्रोलियम के लिए। I hope आपको सारे यहाँ पे पॉइंट्स क्लियर हैं। आगे बढ़ेंगे, अगला क्वेश्चन देखिएगा। Bhutia dance is performed in which state of India? तो फ्रेंड्स भूटिया डांस इसको परफॉर्म किया जाता है सिक्किम में। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे राइट आंसर है। तो देखिए जो भूटिया ट्राइब है सिक्किम की, ये परफॉर्म करती है यहाँ का ट्रेडिशनल डांस फॉर्म जो कि है भूटिया डांस। आगे बढ़ेंगे, next question, the Padmanabha Swamy temple is located in which city? तो यहाँ पे पद्मना पद्मनाभ स्वामी मंदिर जो है ये किस शहर में स्थित है? ये लोकेटेड है फ्रेंड्स तिरुवनंतपुरम केरला में। Right answer option number D हो जाएगा। इसके साथ कुछ और यहाँ पे बात करें तो देखिए तमिलनाडु में काफ़ी सारे टेम्पल्स हैं, उनकी बात कर लेते हैं। तो यहाँ पे एक तो मेन है रामेश्वरम टेम्पल, ठीक है, रामेश्वरम टेम्पल जिसे रामनाथ स्वामी टेम्पल के नाम से जाना जाता है। इसके अलावा यहाँ पे सुचिंद्रम टेम्पल है, सुचिंद्रम टेम्पल कहाँ पे है? ये कन्याकुमारी में है। इसके अलावा मदुरई, मदुरई का मीनाक्षी टेम्पल, मीनाक्षी टेम्पल, ये सारे फेमस टेम्पल्स जो हैं ये तमिलनाडु के हो गए। इसके अलावा और बात करें, एक और है Brihadeshwara temple, very very important. Brihadeshwara temple कहाँ पे है? ये तंजावुर तमिलनाडु में है। और भी हैं जैसे कि ऐरावतेश्वर टेम्पल है, ऐरावतेश्वर टेम्पल ये भी तमिलनाडु में लोकेटेड है। नेक्स्ट और बात करें फ्रेंड्स डिफरेंट स्टेट्स की, तो आप देखिए वेंकटेश्वरा टेम्पल कहाँ पे है? वेंकटेश्वरा टेम्पल जो है ये लोकेटेड है तिरुपति आंध्र प्रदेश में। ओके, फिर बात करते हैं हम गुजरात से फेमस जो टेम्पल्स हैं, तो एक आता है सोमनाथ टेम्पल और एक है द्वारकाधीश टेम्पल।
चलिए, तो ये आपके लिए इनफ है। यहाँ पे कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट हमने डिस्कस किया। कोणार्क टेम्पल कहाँ पे है, जगन्नाथ टेम्पल कहाँ पे है, उड़ीसा में है। तो ऐसे फ्रेंड्स डिफरेंट डिफरेंट स्टेट्स के डिफरेंट डिफरेंट टेम्पल्स हैं जो आपको मैं आगे आगे और भी बताऊंगी, राइट। चलिए आगे बढ़ेंगे। अगला question, which gas gives orange red colour to fluorescent tubes. तो कौन सी गैस फ्लोरेसेंट ट्यूब को नारंगी लाल रंग देती है? तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके का ऑरेंज रेड कलर आता है, ये आता है फ्रेंड्स नियॉन में। तो option number B right answer हो जाएगा। चलिए तो फ्रेंड्स आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बताना चाहती हूँ हमारे पेड पीडीएफ के वेबसाइट के बारे में। ये है W W W dot Ravi books P D F dot com. यहाँ पर आपको Ravi Sir की जीके एंड Current Affairs की जो पीडीएफ्स है ना, हिंदी एंड इंग्लिश मीडियम दोनों में मिल जाएंगी। तो देखिए रिसेंटली आपके लिए यहाँ पे जो जून का मंथली Current Affairs का पीडीएफ है ये लॉन्च किया गया है, जहाँ पे आपको 550 plus one liner and MCQ questions मिल जाएंगे, वो भी टॉपिक वाइज। साथ में फ्रेंड्स लास्ट सिक्स मंथ्स का यहाँ पे Current Affairs का पीडीएफ भी आपको मिल जाएगा और इसके अलावा यहाँ पे 2023 का ईयरली पीडीएफ भी आपके लिए अवेलेबल है। तो अगर आपको इनमें से कोई भी पीडीएफ परचेज़ करना है, आप हमारे वेबसाइट पे जाके इन पीडीएफ्स को परचेज़ कर सकते हैं। चलिए आगे बढ़ेंगे। Bandhavgarh national park is located in which place in India? तो बांधवगढ़ नेशनल पार्क ये किस स्टेट में है? ये लोकेटेड है फ्रेंड्स मध्य प्रदेश में। तो मध्य प्रदेश ऐसा स्टेट है जहाँ पे सबसे ज़्यादा नेशनल पार्क्स पाए जाते हैं। और यहाँ पे बात करें बांधवगढ़ नेशनल पार्क की, तो ये डिक्लेयर किया गया था एज अ नेशनल पार्क कब? 1968 में, ठीक है। और ये एक टाइगर रिजर्व कब बना है? ये एक टाइगर रिजर्व भी है, बांधवगढ़ टाइगर रिजर्व। इसको 1993 में एक टाइगर रिजर्व बनाया गया है। साथ में कुछ और हम यहाँ पे नेशनल पार्क्स की भी बात कर लेते हैं। तो एक है सिमलीपाल, ठीक है, सिमलीपाल, तो ये कहाँ पे है? सिमलीपाल नेशनल पार्क ये उड़ीसा में लोकेटेड है। बेतला नेशनल पार्क कहाँ पे है? तो अगर आपको पता है ना तो आप जो है ऑलरेडी पहले से ही आप यहाँ पे इसे आंसर करें ताकि आपका रिवीजन भी होते चले। बेतला नेशनल पार्क फ्रेंड्स झारखंड में है। गुगामल नेशनल पार्क कहाँ पे है? गुगामल नेशनल पार्क महाराष्ट्र में है। और बात करें फ्रेंड्स बालपाखरम नेशनल पार्क कहाँ पे है? तो ये लोकेटेड है मेघालय में। चलिए अगला question, sour taste of lemon is due to the presence of which of the following. तो यहाँ पे जो नींबू का खट्टा स्वाद होता है ये निम्नलिखित में से किसकी उपस्थिति की वजह से होता है? तो ये होता है friends due to the presence of citric acid. यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए सही कर लीजिएगा। सिट्रिक एसिड के प्रेजेंस से जो है लेमन का जो टेस्ट होता है वो सोर होता है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कुछ डिफरेंट यहाँ पे हमने सोर्सेज लिए हैं फूड प्रोडक्ट्स और उनमें कौन सा एसिड होता है ये, ठीक है। पहला देखिए एप्पल, एप्पल में कौन सा एसिड होता है? मैलिक एसिड होता है। लेमन में कौन सा एसिड होता है? Citric acid. ग्रेप में टार्टरिक एसिड, टोमेटो में होता है ऑक्सैलिक एसिड, विनेगर में होता है एसिटिक एसिड, कर्ड में होता है लैक्टिक एसिड, ऑरेंज में होता है एस्कॉर्बिक एसिड, टी में भी एसिड होता है जो कि है टैनिक एसिड, स्टमक जो जूस है उसमें होता है हाइड्रोक्लोरिक एसिड। और एंट या बी बाइट, देखिए जब एंट हो या फिर जो बी है जब काटता है तो थोड़ी जलन होती है ना, तो वो जो स्टिंग में उनके एसिड पाया जाता है वो फॉर्मिक एसिड होता है।
तो ये सारे जो एसिड्स हैं आपको यहाँ पे याद रखने हैं। अगला question, which of the following protein is found in nails. तो निम्नलिखित में से कौन सा प्रोटीन नाखून में पाया जाता है? तो नेल्स में पाया जाने वाला जो प्रोटीन है फ्रेंड्स ये केराटिन है और इसी तरीके से ये हेयर में भी पाया जाता है। और मेलानिन क्या होता है? तो देखिए मेलानिन जो होता है ये हमारे बॉडी के कलर को डिसाइड करता है। तो जितना ज़्यादा अमाउंट ऑफ मेलानिन बॉडी में पाया जाएगा उस तरीके से बॉडी का जो कलर है वो डिसाइड होता है। Next, which metal has not yet been used या फिर found in the Harappan site. तो हड़प्पा स्थल में कौन सी धातु अभी तक नहीं मिली है? तो यहाँ पे फ्रेंड्स करेक्ट आंसर हो जाएगा आयरन। ठीक है, तो जो हड़प्पन साइट के यहाँ पे जो एक्सकवेशन की गई है वहाँ पे कॉपर, गोल्ड, सिल्वर, ब्रॉन्ज ये सब का नॉलेज है, बट आयरन जो है यहाँ पे नहीं पाया गया है। तो ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। और इंडस वैली सिविलाइजेशन कब से कब तक थी? तो देखिए हड़प्पन सिविलाइजेशन या फिर इंडस वैली सिविलाइजेशन जो है 2500 बीसी से लेके 1750 बीसी तक थी। इसके अलावा इंडस वैली सिविलाइजेशन ये जो वर्ड है, है ना, इस वर्ड को दिया गया था जॉन मार्शल के द्वारा। आपका अगला question, dash renounced his knighthood in protest for Jallianwala Bagh massacre killing. आपको बताना है किन्होंने जो है जलियांवाला बाग सामूहिक हत्या के विरोध में अपने नाइटहुड त्याग दी थी। करेक्ट आंसर है रविंद्रनाथ टैगोर। बात करें जलियांवाला बाग मैसेकर की, तो देखिए जलियांवाला बाग मैसेकर जो है फ्रेंड्स ये हुआ था अप्रैल थर्टीन नाइनटीन नाइनटीन को। एग्जैक्ट डेट भी आपसे पूछा जाता है एग्जाम में, तो अप्रैल थर्टीन नाइनटीन नाइनटीन को हुआ था ये, बैसाखी का दिन था, जहाँ पे जो ब्रिटिश आर्मी थी इन्होंने अनआर्म्ड सिविलियंस को, जिनके पास हथियार नहीं थे, ऐसे सिविलियंस को जो है उनके ऊपर गोली चलाई थी और इसमें काफ़ी लोग मारे गए थे। तो ये था जलियांवाला बाग मैसेकर। इसके बाद जो है यहाँ पे रविंद्रनाथ टैगोर ने अपने नाइटहुड की जो उपाधि है इसे त्याग दिया था। ठीक है, इसके अलावा जलियांवाला बाग मैसेकर से एक और क्वेश्चन आता है कि कौन सा ऐसा एक्ट पास किया गया था जिसकी वजह से जलियांवाला बाग मैसेकर हुआ था। तो उसका राइ-, राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स रॉलेट एक्ट। ठीक है, रॉलेट एक्ट भी नाइनटीन नाइनटीन में मार्च में आया था और लेटर ऑन फिर जो है यहाँ पे अप्रैल में जलियांवाला बाग मैसेकर देखा गया था। तो ये क्वेश्चन भी इससे एसोसिएटेड है, आप ध्यान रखें। अगला रहेगा which of the following is correct full form of C A C P. तो सी ए सी पी का फुल फॉर्म क्या होता है? इसका फुल फॉर्म होता है commission for agricultural cost and prices. Right answer option number C हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे, the river Ganga emerges from Gangotri glacier and ends at. तो गंगा रिवर ये कहाँ से स्टार्ट होती है? गंगोत्री से इसका ओरिजिनेशन होता है। ठीक है, और ये जाके ख़त्म कहाँ पे होती है, एंड कहाँ पे होती है? तो ये बे ऑफ बंगाल में जाके एंड होती है। आप देख सकते हैं ये पूरा यहाँ पे मैप में आपको शो कर रहे हैं हम, गंगोत्री से इसका ओरिजिनेशन हुआ है और बे ऑफ बंगाल में जाके ये फॉल कर रही है।
तो गंगा फ्रेंड्स इंडिया और बांग्लादेश इन दोनों कंट्रीज़ में फ़्लो करती है। बांग्लादेश में इसको पद्मा के नाम से जाना जाता है। इसके अलावा यहाँ पे कुछ राइट बैंक ट्रिब्यूटरीज़ हैं गंगा की और कुछ लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरीज़ हैं। पिक्चर में आपको देखने को मिल जा रहा है, बट फिर भी मैं आपके लिए यहाँ पे लिख देती हूँ। देखिए जो लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरीज़ हैं कौन कौन सी हैं? गोमती, गंगा, गंडक, ठीक है, साथ में घाघरा, कोसी, रामगंगा, ये सारी इसकी लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरीज़ हैं। आपको मैप में भी दिख रहा है, देखिए यहाँ पे यह है गंडक रिवर, यह है कोसी रिवर। इसी तरीके से राइट बैंक ट्रिब्यूटरी कौन कौन सी हैं? तो गंगा की राइट बैंक ट्रिब्यूटरीज़ में आती हैं यमुना, सोन, दामोदर रिवर, फिर बात करें तामसा रिवर। तो ये सारी राइट बैंक ट्रिब्यूटरीज़ हैं गंगा रिवर की। और गंगा रिवर की लेंथ कितनी है? तो ये 2525 किलोमीटर, ठीक है। तो इंडिया की ये सबसे यहाँ पे लॉन्गेस्ट रिवर है। आगे बढ़ते हैं चलिए फ्रेंड्स, और आपका अगला क्वेश्चन यहाँ पे आता है, name the gland that controls the functioning of other endocrine glands. आपको बताना है आप उस ग्रंथि का नाम जो हमारे बॉडी के सारे एंडोक्राइन ग्लैंड्स को कंट्रोल करती है, और उस ग्लैंड का नाम है यहाँ पे पिट्यूटरी ग्लैंड। तो पिट्यूटरी ग्लैंड को यहाँ पे मास्टर ग्लैंड के नाम से भी जाना जाता है। क्वेश्चन ये भी आता है कि which of the following gland is known as master gland of the human body. तो इसका राइट आंसर होगा फ्रेंड्स पिट्यूटरी ग्लैंड। तो यहाँ पे डिफरेंट एंडोक्राइन ग्लैंड्स की बात की गई है। कौन कौन से एंडोक्राइन ग्लैंड्स हमारे बॉडी में? देखिए pineal gland, pituitary gland, thyroid gland, thymus, adrenal gland, pancreas, ovary and testis. अगला रहेगा Danti Durga, who set up his capital at Malkhed was a dash ruler. तो दंती दुर्ग जिसने यहाँ पे मालखेड़ में अपनी राजधानी स्थापित की थी, ये कौन से शासक थे? तो फ्रेंड्स ये बिलोंग करते थे राष्ट्रकूटा डायनेस्टी से। तो option number B right answer हो जाएगा, राष्ट्रकूटा डायनेस्टी के ये रूलर थे। तो जो राष्ट्रकूटा डायनेस्टी थी ये 1735 से लेके 1756 एडी तक यहाँ पे रूल कर रही थी। और आपसे अगर ये पूछा जा रहा है who was the founder of Rashtrakuta empire, तो इसका भी राइट आंसर जो है ये दंती दुर्ग ही हो जाएगा, ठीक है। आगे बढ़ेंगे, which date is known as a shortest day and longest night. तो किस तारीख को सबसे छोटा दिन और सबसे बड़ी रात के रूप में जाना जाता है? तो यहाँ पे फ्रेंड्स सबसे छोटा दिन और लंबी रात जो है ना ये ट्वेंटी सेकेंड दिसंबर को होती है, जिसे हम विंटर सॉलिस्टिस के नाम से जानते हैं, ठीक है, विंटर सॉलिस्टिस। वहीं अगर आपसे पूछा जाए ऑपोजिट कि लॉन्गेस्ट डे और शॉर्टेस्ट नाइट कब होती है, तो लॉन्गेस्ट डे और शॉर्टेस्ट नाइट जो है फ्रेंड्स ये होती है जून ट्वेंटी फर्स्ट को, जिसे हम समर सोलिस्टिस के नाम से जानते हैं।
तो आपको ये दोनों याद रखने हैं। तो यहाँ पे ये जो ट्वेंटी सेकेंड दिसंबर है, कभी-कभी ट्वेंटी फर्स्ट दिसंबर को भी ये पड़ता है, तो इनमें से जो भी ऑप्शन में होगा आपको वो टिक करना है, राइट। आगे बढ़ेंगे, the most important and sacred river in Rigveda was considered to be. तो यहाँ पे ऋग्वेद में सबसे महत्वपूर्ण और पवित्र नदी किसे मानी जाती है? फ्रेंड्स, ऋग्वेद जो कि हमारा ओल्डेस्ट वेदा है, यहाँ पे जो सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट और सेक्रेड रिवर मानी जाती है सरस्वती रिवर मानी जाती है। इसके अलावा अगर क्वेश्चन पूछा जाए कि which is which of the following river is most mentioned in Rigveda, यानी कि ऋग्वेद में सबसे ज़्यादा बार किस रिवर की बात की गई है, तब वो है सिंधु रिवर, ठीक है। सिंधु रिवर की बात सबसे ज़्यादा बार की गई है, बट जो मोस्ट प्रोमिनेंट रिवर है अकॉर्डिंग टू ऋग्वेद ये सरस्वती रिवर है। आगे बढ़ेंगे, scurvy is caused by the deficiency of, तो स्कर्वी किसकी कमी के कारण होता है? स्कर्वी होता है due to the deficiency of vitamin C. तो यहाँ पे डिफरेंट डिफिशियंसी डिसऑर्डर्स आप देख सकते हैं। विटामिन ए की कमी से कौन सा होता है? नाइट ब्लाइंडनेस होता है। विटामिन बी की कमी से होता है बेरी बेरी। विटामिन सी हमने डिस्क-, यहाँ पे डिस्कस किया है, स्कर्वी होता है। और विटामिन डी की कमी से क्या होता है? विटामिन डी की कमी से होता है रिकेट्स, ओके। और साथ में आयोडीन, इसकी कमी से क्या होता है? इसकी कमी, कमी से होता है गोइटर। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिएगा, in ribonucleic acid which of the following nitrogenous base is not present. तो यहाँ पे जो आरएनए है इसमें कौन सा न्यूक्लिक एसिड नाइट्रोजनस, अ, बेस जो है ये प्रेजेंट नहीं होता है, आपको बताना है फ्रेंड्स। देखिए सबसे पहले आपको इसको आंसर करने से पहले जो है डिफरेंस पता होना चाहिए बिटवीन आरएनए एंड डीएनए। तो देखिए डीएनए इसका फुल फॉर्म है डीऑक्सी राइबोन्यूक्लिक एसिड और आरएनए का फुल फॉर्म होता है राइबोन्यूक्लिक एसिड। तो इसमें जो शुगर पाया जाता है ये डीऑक्सी राइबोज होता है और आरएनए में सिर्फ राइबोज होता है। और डीएनए जैसा कि आप जानते हैं इस तरीके का कुछ डबल स्ट्रैंडेड स्ट्रक्चर होता है, ठीक है। और वहीं बात करें आरएनए की तो ये सिंगल स्ट्रैंडेड स्ट्रक्चर है। नेक्स्ट देखिएगा यहाँ पे जो नाइट्रोजनस बेसेस हैं यहाँ पे कौन-कौन सी होती हैं? ए टी जी सी होती हैं, यानी कि एडेनिन, थाइमिन, ग्वानिन और साइटोसिन। वहीं पे फ्रेंड्स आरएनए की बात करें तो यहाँ पे थाइमिन की जगह पे जो है ना यहाँ पे यूरेसिल होता है, यानी कि ए यू जी सी होता है यहाँ पे, जो कि है एडेनिन, यूरेसिल, ग्वानिन और साइटोसिन। अब आप काफ़ी इजीली आंसर यहाँ पे कर सकते हैं, in ribonucleic acid which of the following nitrogenous base is not present. तो जो ये थाइमिन है ये यहाँ पे एब्सेंट होता है, तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी ही। वहीं अगर आपसे ये पूछा जाए in DNA which of the following nitrogenous base is not present, तब यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा यूरेसिल। तो I hope आपको मैंने दोनों जो पॉइंट्स है वो क्लियर कर दिया है। आगे बढ़ेंगे, अगले क्वेश्चन को देखिए। Who among the following is popularly known as harbinger of modern India. तो निम्नलिखित में से किसे आधुनिक भारत का अग्रदूत कहा जाता है? तो हार्बिंजर ऑफ मॉडर्न इंडिया इनमें से कहा जाता है राजा राम मोहन रॉय को, ठीक है। फ्रेंड्स राजा राम मोहन रॉय ने जो है स्टैब्लिश किया था ब्रह्मो समाज को।
कब स्टैब्लिश किया था ब्रह्मो समाज को इन्होंने? 1828 में। इसके अलावा राजा राम मोहन रॉय और लॉर्ड विलियम बेंटिक, इन दोनों ने मिलकर जो है सती सिस्टम जो था इसको 1829 में अबॉलिश किया था। इसके अलावा फ्रेंड्स राजा राम मोहन रॉय ने जो है कैलकाटा कॉलेज को भी स्टैब्लिश किया है। कैलकाटा कॉलेज को इन्होंने 1817 में स्टैब्लिश किया है। कुछ और एमिनेंट पर्सनालिटीज़ और उनके निकनेम्स की बात कर लेते हैं यहाँ पे। तो देखिए खान अब्दुल गफ़ार खान, इनको किस का नाम से जाना जाता था? इनको फ्रंटियर गांधी के नाम से जाना जाता था। नेक्स्ट है जयप्रकाश नारायण। जयप्रकाश नारायण को फ्रेंड्स लोक नायक के नाम से जाना जाता था। नेक्स्ट यहाँ पे बात कर लें डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, ठीक है, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को फ्रेंड्स अजात शत्रु के नाम से जाना जाता था, ठीक है। Very new very important question. इसके अलावा सरदार वल्लभ भाई पटेल को किस नाम से जाना जाता था? इन्हें बिस्मार्क ऑफ इंडिया के नाम से जाना जाता था। तो आप ये सब यहाँ पे याद रखें। अगला, dash separates Daman and Diu. तो इनमें से कौन सा जो है बताना है आपको दमन को दीव से सेपरेट करता है। तो देखिए इस एरिया में यहाँ पे दमन है और यहाँ पे सॉरी दीव है और यहाँ पे दमन है। तो इन दोनों को जो सेपरेट कर रहा है ये जो पोर्शन है इसे क्या कहते हैं? तो फ्रेंड्स इसे कहा जाता है gulf of Khambhat. Option number A जो है इसका राइट आंसर है। Next, in which state Okhla bird sanctuary is located? तो ओखला पक्षी अभ्यारण्य ये किस राज्य में स्थित है? ये लोकेटेड है फ्रेंड्स उत्तर प्रदेश में। Next, who which among the following is not a unit of distance? तो निम्नलिखित में से कौन सा दूरी का इकाई नहीं होता है? तो यहाँ पे देखिए लाइट ईयर, किलोमीटर या पार्सेक, ये तीनों से जो है हम डिस्टेंस को मेज़र करते हैं, बट जो सेकंड है ये टाइम को मेज़र करता है, ये डिस्टेंस को मेज़र नहीं करता। तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। तो देखिए बात करें कौन कौन से ऐसे यूनिट्स हैं जिससे डिस्टेंस को मापा जा सकता है। तो यहाँ पे एक होता है एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट, एक होता है लाइट ईयर, इसके अलावा पार्सेक। अब इन तीनों के बीच में डिफरेंस क्या है? हम तो नॉर्मली यहाँ पे किलोमीटर में जो है मेज़र करते हैं डिस्टेंस को। अब ये एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट क्या है? तो फ्रेंड्स एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट जो होता है ना, इसे हम अर्थ और सन के बीच का जो डिस्टेंस है उसको मापते हैं। वहीं बात करें लाइट ईयर, तो लाइट ईयर को हम यूज़ करते हैं डिस्टेंस मापने के लिए कि जो लाइट है वो कितना ट्रैवल कर रहा है एक साल में, उसको मापने के लिए लाइट ईयर का इस्तेमाल किया जाता है। और पार्सेक क्या होता है? वन पार्सेक जो है ये इक्वल टू होता है 3.26 लाइट ईयर्स के, राइट। तो ये कुछ डिफरेंट यूनिट्स हैं जो कि स्पेस के टर्म्स में यूज़ की जाती हैं डिस्टेंस नापने के लिए।
अगला, an organelle that mainly serves as packaging area for molecule that are distributed across the cell and are called. तो यहाँ पे एक ऑर्गेनेल जो मुख्य रूप से अणुओं के लिए एक पैकेजिंग क्षेत्र के रूप में कार्य करता है, जो सेल में वितरित होने और डैश के लिए, इसको क्या कहते हैं फ्रेंड्स? इसे कहते हैं गोल्गी अपरेटस, ठीक है। ये पैकेजिंग एरिया होता है ताकि जब सेल में डिफरेंट मॉलिक्यूल्स यहाँ पे जाएँ तो ये जो पैकेजिंग का काम है ये गोल्गी अपरेटस का होता है। इसके अलावा माइटोकॉन्ड्रिया की बात करें तो इसको पावर हाउस ऑफ सेल के नाम से जाना जाता है, पावर हाउस ऑफ सेल। आपका अगला question, how many countries share land border with India? तो इतने इनमें से कितने देश हैं जो भारत के साथ जो है यहाँ पे लैंड बॉर्डर शेयर करते हैं? ध्यान रखिए लैंड बॉर्डर की बात की जा रही है, ठीक है। तो यहाँ पे लैंड बॉर्डर शेयर करते हैं सेवन कंट्रीज़। कौन कौन से हैं? पाकिस्तान, अफगानिस्तान, चाइना, नेपाल, भूटान, म्यांमार और बांग्लादेश, ठीक है। One two three four five six seven, तो ये सेवन जो हैं कंट्रीज़ हैं जो शेयर कर रहे हैं border with India, land border with India. वहीं अगर आपसे पूछा जाए कि यहाँ पे सी बॉर्डर या फिर वाटर बॉर्डर कौन शेयर कर रहा है इंडिया के साथ, तो ये हो जाएंगे श्रीलंका एंड मालदीव्स, ठीक है। चलिए आपका अगला question, who is the first women finance minister of India? Bharat की पहली महिला वित्त मंत्री कौन है? फ्रेंड्स पहली women finance minister of India रही हैं इंदिरा गांधी जी। तो इंदिरा गांधी जी देखिए पहली फाइनेंस मिनिस्टर हैं इंडिपेंडेंट इंडिया की, फीमेल फाइनेंस मिनिस्टर इंडिया की, जिन्होंने सर्व किया था 1969 से 1970 तक। बट देखिए यहाँ पे फुल टाइम फाइनेंस मिनिस्टर ये नहीं थी। अगर आपसे पूछा जा रहा है who is the first full time women finance minister of India, तो वो हो जाएंगी निर्मला सीतारामन। आपका अगला question, Sattriya is the classical dance of which state? तो सत्रिया किस राज्य का शास्त्रीय नृत्य है? फ्रेंड्स यहाँ पे सत्रिया जो है ये क्लासिकल डांस है असम का। Option number A right answer है। इसके अलावा जितने भी यहाँ पे क्लासिकल डांसेस हैं उनको देख लीजिए। भरतनाट्यम तमिलनाडु का है, कथक उत्तर प्रदेश, कुचिपुड़ी आंध्र प्रदेश, उड़ीसी उड़ीसा का, कथकली केरला का क्लासिकल डांस है, सत्रिया असम का, मणिपुरी मणिपुर का और मोहिनीअट्टम जो है केरला का क्लासिकल डांस है। आगे बढ़ते हैं, the headquarter of SIDBI is located in which city? तो सिडबी का मुख्यालय कहाँ पे है? राइट आंसर हो जाएगा लखनऊ। अब ये सिडबी है क्या, इसके बारे में बात करें। इसका फुल फॉर्म है friends small industries development bank of India. इसको फाउंड किया गया है सेकेंड अप्रैल 1990 को। हेडक्वार्टर कहाँ पे हमने बात की, लखनऊ में इसका हेडक्वार्टर है। और इसके प्रेजेंट चेयरमैन कौन है? यह है शिव सुब्रमण्यम रामन। अगला, world population day is observed on. तो विश्व जनसंख्या दिवस कब मनाया जाता है? यह हर साल मनाया जाता है जुलाई इलेवेंथ को। और इस साल 2024 में थीम क्या था वर्ल्ड पॉपुलेशन डे का? ये था empowering youth for a sustainable future.
नेक्स्ट क्वेश्चन फ्रेंड्स देखिए आपका, which one, which one right was given by doctor B R Ambedkar called the soul of constitution. तो heart and soul of Indian constitution ये कहा गया था एक राइट को बी आर अंबेडकर जी के द्वारा। आपको बताना ये कौन सा ऐसा आर्टिकल है, तो ये है right to constitutional remedies. Next, Manda festival is related to which deity. तो मांडा पर्व ये किस देवता से संबंधित है? तो यहाँ पे फ्रेंड्स लॉर्ड शिव को पूजा जाता है। अगला question, the extreme southern most point of India that is Pygmalion point is located in which of the following island. तो पाइगमेलियन पॉइंट ये जो है एक्सट्रीम साउदर्न मोस्ट पॉइंट है हमारे इंडिया का, ये कहाँ पे लोकेटेड है? ये लोकेटेड है बे ऑफ बंगाल आइलैंड्स में। तो यहाँ पे आप पिक्चर देख सकते हैं फ्रेंड्स, आपको सब कुछ यहाँ पे मिल जाएगा कंप्लीट इन्फॉर्मेशन। तो southern most point of India जो है ये यहाँ पे देख सकते हैं इंदिरा पॉइंट या फिर कह सकते हैं आप पाइगमेलियन पॉइंट कहते हैं, जो कि बे ऑफ बंगाल में लोकेटेड है, अंडमान एंड निकोबार में। वहीं अगर आपसे पूछा जा रहा है कि southern most point of mainland India कौन सा है, तो ये है कन्याकुमारी। तो इन दोनों के बीच में यही डिफरेंस है। Western most point of India कौन सा है? गुहार मोटी गुजरात में है। नॉर्दर्न मोस्ट पॉइंट है इंदिरा कोल लद्दाख। नेक्स्ट यहाँ पे देखिएगा eastern most point of India कौन सा है? यह है किबीतू अरुणाचल प्रदेश। ठीक है, तो यहाँ पे हमने सारे एक्सट्रीम पॉइंट्स ऑफ इंडिया भी डिस्कस कर लिए हैं। आगे बढ़ते हैं, what is the maximum allowed size of council of minister. तो यहाँ पे काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स की मैक्सिमम अलाउड साइज जो है ये कितनी होती है? ये होती है it can not exceed fifteen percent of total members of Lok Sabha. तो लोकसभा में जितने भी मेंबर्स हैं उनका फिफ्टीन परसेंट से ज़्यादा ये नहीं होना चाहिए, यानी कि फिफ्टीन परसेंट होना चाहिए। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन फ्रेंड्स, और आपका लास्ट क्वेश्चन भी है, who administers oath to the prime minister of India. तो भारत के प्रधानमंत्री को शपथ कौन दिलाते हैं? तो पिक्चर को देख के आप समझ गए होंगे फ्रेंड्स, प्राइम मिनिस्टर जो होंगे है ना, उनको ओथ दिलाने का जो काम है ये प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया का होता है। Option number B right answer हो जाएगा। वहीं अगर आपसे पूछा जा रहा है कि प्रेसिडेंट को ओथ कौन दिलाते हैं, तो प्रेसिडेंट को ओथ दिलाते हैं चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया। ठीक है, तो यहाँ पे फ्रेंड्स प्राइम मिनिस्टर के अलावा जो है प्रेसिडेंट और किसको किसको ओथ टेक करवाती हैं? प्राइम मिनिस्टर, इसके बाद स्पीकर जो होंगे लोकसभा के उनको, और बाद में वाइस प्रेसिडेंट। तो इन सबको ओथ टेकिंग जो है ये प्रेसिडेंट करवाते हैं। ये हो गया फ्रेंड्स आपके top fifty most important question. I hope आपको सारे क्वेश्चंस यहाँ पे जो हैं क्लियर हैं। आपको अगर यहाँ पे कोई सा भी डाउट हो आप कमेंट करके हमें पूछ सकते हैं, हम डेफिनेटली आपको आंसर करेंगे। अब चलिए, अगर आपने पूरा वीडियो अच्छे से देख लिया है ना, अब आता है आपका टेस्ट क्वेश्चन जिसका आंसर आप हमें कमेंट करके बताएं। पहला टेस्ट क्वेश्चन यहाँ पे है, article twenty five of constitution is related to which. तो यहाँ पे संविधान का अनुच्छेद पच्चीस ये किससे संबंधित है, हमें आप कमेंट करके आंसर बताएं।
एक और टेस्ट क्वेश्चन है यहाँ पे, which of the following protein is found in nails. तो यहाँ पे आपको बताना है नाखून जो होता है उसमें कौन सा प्रोटीन पाया जाता है, ठीक है। और मैंने आपको ये भी बताया ये जो प्रोटीन है ये एक और जगह पे पाया जाता है, ठीक है। तो ये भी आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। तो ये दोनों फ्रेंड्स आपके टेस्ट क्वेश्चन हो गए, आंसर आप हमें कमेंट करके बताएंगे। इसके अलावा मैं आपको बताना चाहती हूँ हमारे पेड पीडीएफ के बारे में। ये है W W W dot Ravi books P D F dot com. यहाँ पर आपको Ravi Sir की जीके एंड Current Affairs की PDF Hindi and English medium दोनों में मिल जाएंगी। तो फ्रेंड्स अगर आपको यहाँ पे जो दिख रहे हैं, यहाँ पे देखिए मंथली Current Affairs या फिर कंपाइलेशन जो है लास्ट सिक्स मंथ्स का और साथ में ईयरली पीडीएफ, इनमें से कोई भी ई बुक अगर आपको परचेज़ करना है आप हमारे वेबसाइट में जाके इन ई बुक्स को परचेज़ कर सकते हैं। तो आपके अपकमिंग एग्जाम्स के लिए काफ़ी बेनिफिशियल है, आप चाहें तो इसे बाय कर सकते हैं जाके हमारे वेबसाइट से, ठीक है। चलिए तो ऑल राइट फ्रेंड्स, ये था हमारा आज का लास्ट स्लाइड। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो अगर आपको पसंद आया है तो वीडियो को लाइक और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर ज़रूर करिएगा। और ये वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं। मिलते हैं एक और इम्पॉर्टेंट टॉपिक के साथ अगले वीडियो में। तब तक के लिए thank you and have a nice day.